तो आज मैं दोस्तों आपको एक चीज़ बताना जा रहा हूं जो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है तो सबको बहुत ही आपका दिली पुलिस का एक्जाम आने वाला है याब आप से मार्त 30 दिन बचे हुए हैं तो बहुत लोग को प्रॉब्लम हो रही कि मैट्स कैसे दूस्तों मैं आपको बता दू कि मुझे फूल ऐस्पेरीयंस है एक ऑडिली पुलिस का एक्जाम क्योंकि मैंने दिली पुलिस का एकजाम दो जार अटारा वाला जो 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 2020 में हुआ था वह एक्जाम मैंने दिया था और मेरा उसमें सीलेक्षिंट भी हो गया था तो मैं अब आपको बताऊंगा कि मैंने उसको क्यों नहीं जोइन किया या मेरे पास क्या प्रॉब्लम होई वगरा वगरा तो अभी तो मैं आज आपको जो बताने जा रहा हूं वह पहले अलग टॉपिक है फिर आपको बाद में बताऊंगा अगर आपको कमेंट करेंगे कि आपने द प्रॉटी अभी दिल्ली में चल रही है तो आप आपका दिल्ली पुलिस का एक्जाम तो मुझे पूरा इस्पीरियंस है एससी का मैट्स का टॉपिक वगरा तो आपको कैसे मैट्स को करना है और जो आपके 15 कोशन आने वाले हैं इस बाद दिल्ली पुलिस में एससी जीडी सबसे प्रभल संभावना होती कि किस नमबर कोशन सबसे किसने से आने से होते हैं चुर्ण बैसा सबसे पहला टॉपिक से नंबर सिस्टम नंबर इस पर होता है यह बहुतśnieं पर्षम के पार्ट में आता है तो यह आपका पहले टॉपिक है जो आपको पढ़ना या यह आपको कंपर में से कोशन आपने को मिलेंगे एक चोड़ कोशन तो हैंडिवा लगले बार का बहुत थोड़ा टफ था तो फोड़ा इस बार बीटा फरेने की संबहुना है अगर वेकंसिस कम होती है तो पेपर नों को टब बनाना पड़ता है क्योंकि कट आफ बहुत हाइच चले जाएगी फिर नमबर तूसरा टॉपिक है पर्सेंटेज कि मैं सौटकट लिख रहा हूं तो आप लोग समझ जाओगे पर्सेंटेज ठीक यह आपको दूसरा टॉपिक है पर्सेंटेज फिर आपका तीसरा है इसे भी आपको एक नंबर तो आपको एंडिट पर्सेंट देगा ही देगा नंबर तीसरा है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ह है प्रॉफिट एंड लॉस प्रॉफिट एंड लॉस यह आपको देखना दो कोशन देखने को देखने को हैंडे 10 पर्सेंट मिल जाएंगे चौथा टॉपिक है अभी मैं आपको बताओंगो कैसे आपको सॉल करना है यह नहीं कि टॉपिक ही बता दूँगा फिर कैसे कॉल है तो सबको पता है कि कौन कौन टॉपि लेकिन जो मोश्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है वह आपको पहले बढ़ना है फिर बाकी बाद में नमबर सिस्टम हो गया स्वरी प्रॉफिट लॉस हो गया फिर आता है सिम्पल इंट्रेस्ट हैंडे 10% देखने को कुशन मिलेगा है तो आध्यवा टॉपिक है कमपाउंड इंट्रेस्ट हैंडे 10% एक सवाल देखने को मिलेगा तो आपके किने टॉपिक हो गया आपकी तो मोस्ट इंपोर्टन्ट है साथवा टॉपिक मैं आपको इधर बताता हूं रेसियो और रिख्यों से तो दो कुश्चन आपको देखने को 18% मिलने वाले हैं तो दो कुश्चन क्यूंस के प्रोफिट लॉस एंड रिश्यों दो दो कूशन आपको देंगे हैंड़े 10% देंगे शॉफब बाद 8 या टॉप टॉपिक है को एक टरेंड यह टाइम इस्पीड डिस्टैंस कि उसक्रेंस आट वॉइच पीडी से आपको दो और आ मिलेंगे रेशियो से दो कोशन बता दिया टाइम स्पीड से एक कोशन तो देखने को हैंड़ेट्र परसेंट मिलेगा एविलेस से भी एक मिलेगा और टूडी त्रीडी से दो कोशन तो आप कितने कोशन हो गए एक दो थीन चार पांच छह साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा अब जो आपके mix question होते हैं वो कोई से भी पूछ सकता है तो जैसे mix question कैसे हो गए जैसे problem of age जैसे age की question नहीं होते हैं कि राम स्याम से इतना बड़ा है या राम और स्याम कि आयू कान पाज इतना है तो उनके बाद होना क्या होगा और एक topic और था time and work time and work यह आपको तस topic हैं जो आपको पढ़ने और हैंडे 10% में अच्छा स्कोर कर लोगे तो मैंने सब को बता दिए 15 question देखने इससे बाहर आपका एक बोलेंगे जो डियाई बोलना है कि question डियाई के भी आते हैं तो मैं मानता हूं डियाई काती है कभी कभी नहीं भी आती तो डियाई अगर आएगी तो वहीं पूछ लेगा कि बताओ यह कांट हो जाए दोगा तो अगर आको पर्सेंटएंट कि लोगे तु वह द्याएं बस इन श्यौंड तो 15 अगरा आपको बहुत बहुत अगर आप स्कॉर करोगे तहें अग्ले बार काम हो पाता है क्योंकि अगले बार का लेवल मैं अगले बाल से बता रहा हूं अगले बार का मैट का लेवल बहुत ही टफ था इस बार नॉर्मल रहेगा यह टफ हो भी सकता है तो आपके कंप्यूटर सॉल्व करेंगे तीसरे नंबर पर आप दिजनिंग सॉल करेंगे और चौते पर मैट्स वर्फेंगे अब आप का वीडियो बनाके मैट्स सबसे लाश्ट में सॉल करवा रहा हूं यह क्या मतलब देखो मैं आपको पूरी श्रेंग बता रहा हूं देड़ का पेपर है अगर आप इसमें दस मिनट लो लोगे इसमें तीर मिनट ले लोगे तेरा मिनट में आपने दो सेक्षन कंप्लिट कर लिए हैं तो आपके अंदर एक बहुत ही अच्छी खुसकबरी मलब खुसी होगी अब आपके टाइम बचा एक घंटा पंदा मिनट क्योंकि क्योंकि 25 कोशन आते हैं 45 मिनट अभी भी आपके पास एक घंटा पंदा मिनटा 75 तो 45 शालिस ले लिजेगा और इसमें बच गया 35 मिनट यह देखिए आपको कितना बढ़ी है मैंने टॉपिक बता दिया है तो आपको इस तरह पर सॉल करना है फैंडे 10% 70 75 मार्क्स आराम से आए और गे 75 नॉर्मल होता है आपको नॉर्मलेज होके टीवी बन सकते हैं तो मैस को मैं कैसे सब करना कैसे ने मैंने सब कुछ बता दिया है तो दिली फुलिस मैंने जॉइन नहीं किया या कैसे नहीं हुआ तो मैं सुब बता हूंगा मेरा क्वालिफाई हो गया तर इसमां मैंने क्या कुछ हुआ मेरे साथ मैं आपको सब कुछ बताऊंगा तो आपके लिए पूरा कंप्रेट वीडियो बना दिया है मैं सका समझ गया होंगे अगर आपको और टॉपिक चाहिए रिजिनिंग वगारा तो सब कुछ बताएं कि मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा ओ थेंक्यू